नमस्का शौकत हैं आप शबी का ये नेनीज टीवी में मैं हूँ प्रिया सिंगा ये नजर डागते हैं आज की बड़ी ख़वरों पर उत्तर प्रदेश में नौ सीटों पर होने जा रहे विधान सभा उप चिनाओ को लेकर राजनीती गर्माती दिख रही है यूपी विधान सभा चिनाओ दोहजाद सताइस के पहले रदेश में हो रहे इस बड़े चिनाओ में समाजवादी पार्टी और कॉंग्रिस अपने अपने दावे करती दिख रही है कॉंग्रिस जहां इंडिया गटफंदन में बराबरी की हिस्सेदारी की मांग और उम्मीद कर रही थी वहीं हर्याना विधान सभा चिनाओ में कॉंग्रिस की खराब स्थिती के बाद अखलेश यादब ने गटफंदन में अपनी स्थिती को मस्बूत कर दिया अब उपचिनाओ को लेकर उन्होंने बड़ा एलान किया है कि पार्ठी अकेले ही सभी सीटों पर उमीदवार खड़े करेगी गटफंदन को बरकरार रखने की बात करते हुए उन्होंने कॉंग्रेस उमीदवारों के सपा के सिंबल पर चिनाओ मैदान में उतरने की घोशना कर दी यूपी की नौ विधान सभा सीटों पर 13 नवेंबर को उपचिनाओ के लिए मतदान होना है अखलेश यारव ने बुधवा देर रात बड़ा एलान करते हुए कहा कि सभी नौ सीटों पर गटफंदन के उमीदवार सपा के पार्टी सिंबल पर चिनाओ लड़ेंगे सोशल मीडिया प्लाटफॉम पर एक लंबी चौड़ी पोस्ट लिखी उन्होंने इसके जरीए खलेश शारव ने उप्चिनाओ को लेकर अपनी तरफ से उमीदवारों के खड़े करने का एलान कर दिया